हे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे facebook में privacy lock कैसे लगाएं। तो आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले फेसबुक ऐप को ओपन कर लीजिए, ठीक है। दोस्तों, facebook में privacy lock लगाने से दो मतलब निकलता है। पहला कि पहला मतलब ये निकलता है कि हम चाहते हैं कि आपकी अपने प्रोफाइल को लॉक कैसे करें। पहला ये निकलता है प्राइवेसी लॉक लगाने से। दूसरा ये होता है कि हमारा जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है हम उसको लॉक कैसे कर सकते हैं, उसको प्राइवेट कैसे कर सकते हैं। दूसरा मतलब ये निकलता है। तो चलिए सबसे पहले मैं फटाफट जल्दी बता दूं आपको प्राइवेसी लॉक लगाने के लिए क्या होना, आपको जाना होगा मेनू में, आपको प्रोफाइल में जाना है और प्रोफाइल में जाने के बाद आपको प्राइवेसी लॉक लगाने के लिए यहाँ पर एडिट प्रोफाइल जस्ट बगल में आपको एक ट्रिपल डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए प्रोफाइल लॉक का ऑप्शन देगा, ठीक है। प्रोफाइल लॉक पे क्लिक कर देंगे और प्रोफाइल लॉक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर दे रहा है option profile lock, lock your profile, इस पर क्लिक कर देंगे। अब हमारा जो प्रोफाइल है वो लॉक हो चुका है और हो सकता है आपका जो स्क्रीन है वो ब्लैक भी हो चुका है, ठीक है ना। इसके बाद हम यहाँ से बैक हो जाएंगे। तो ये तो पहला तरीका था जिससे हम फेसबुक में privacy lock लगा सकते हैं या फिर प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि आपका जो डिटेल है, जो इन्फॉर्मेशन है, उसको कैसे लॉक कर सकते हैं। तो इसके लिए हमको यहाँ मेनू में जाना होगा। मेनू में जाने के बाद सबसे नीचे देखेंगे सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देगा, इस पर क्लिक करेंगे। फिर सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे तो ये ऑप्शन देगा प्राइवेसी चेकअप, इस पर जब क्लिक करते हैं तो उसके बाद सबसे देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन देते हैं जिसकी मदद से हम प्राइवेसी को अपना लॉक कर सकते हैं, यानी हाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर तीन तरीके से अपने प्राइवेसी को लॉक कर सकते हैं, यानी प्राइवेसी अपडेट कर सकते हैं, यानी अपने अकाउंट को सुरक्षित कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, कंट्रोल पे क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पर मैं सभी पर ओनली मी पे क्लिक है, तो आपको सभी पे से इस किसी पे ऐसे क्लिक करना है और सभी को ओनली मी पे क्लिक कर देना है। तो और सभी ऑनलाइन ओनली मी पे क्लिक है और कुछ कुछ पे जैसे टाउन एरिया है हमारा, सिंगल रिलेशनशिप स्टेटस है, करंट सिटी, ये सब पब्लिक है, इससे कोई मतलब नहीं है। जो मेरा डिटेल है वो सब मैंने हाइड करके रखा है। नेक्स्ट पे क्लिक किया, ये यहाँ पर फ्रेंड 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 पर रहने दीजिएगा। Then next पे क्लिक करिएगा और नेक्स्ट पे क्लिक करिएगा, कंफर्म करिएगा। तो सेकेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। यहाँ पर आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं फेसबुक का। नेक्स्ट पे क्लिक करके यहाँ पर इसको ऑन रखिएगा। इससे क्या होगा कि आपका जो फेसबुक पे जब भी कोई जो आपका फेसबुक आईडी है कोई और लॉगिन करेगा किसी और अदर डिवाइस में, तो आपको फेसबुक और ईमेल आईडी दोनों पर अलर्ट नोटिफिकेशन आ जाएगा। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर कह रहा है 2 स्टेप वेरिफिकेशन लगाने के लिए, तो आप यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करके लगा सकते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, then done. उसके बाद यहाँ पर who people find and contact वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। तो इस पर क्लिक करके आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपका प्रोफाइल कौन कौन देख सकता है और आपको कौन कौन रिक्वेस्ट सेंड कर सकता है। यहाँ पर देखिए अभी के लिए मैं एवरीवन पर रखा हूँ, इसको आप फ्रेंड ऑफ फ्रेंड पर रख सकते हैं या फिर एवरीवन पे। एवरीवन पर रखेंगे तो आपको हर कोई आपका दोस्त के दोस्त हो चाहे अदर कोई भी बंदा आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर सकता है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर ओनली मी पे क्लिक कर दीजिएगा, मोबाइल नंबर ईमेल आईडी पे। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद इसको ऑन रखेंगे तो इससे ये फ़ायदा हो कि आपका जो प्रोफाइल फेसबुक प्रोफाइल आईडी है जब कोई गूगल पे आपका नाम सर्च करेगा तो वहाँ पर आपका फेसबुक प्रोफाइल आएगा, अगर इसको ऑन रखते हैं तो। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और डन पे क्लिक करते हैं, ठीक है ना। तो ये दो तरीके से हम लोग facebook में privacy lock लगा सकते हैं।
अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो लाइक करें, शेयर करें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो that C today, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.